हेलो दोस्तों, आज हम SSC CGL 2020 जो अगस्त 2021 में हुआ था उसमें Reasoning का सॉल्यूशन करेंगे जो 17 तारीख की 2nd Shift का है। इससे पहले मैं एक शिफ्ट करा चुका हूँ, आप उसे ज़रूर देखें, ठीक है। आपको नए क्वेश्चन का पता चलेगा और आगे जो एग्जाम है एमटीएस के लिए ये फ़ायदेमंद है, क्योंकि Reasoning अब वैसी Reasoning नहीं आती है जो पहले आ रही थी, अब थोड़ा सा वहाँ पर टाइम लग रहा है, तो इसलिए एमटीएस में भी लग सकता है। आप ज़रूर, अगर आपका एमटीएस का पेपर है या कोई भी आगे पेपर होने वाला है एसएससी का, तो आप इन सीरीज को ज़रूर देखें, ठीक है। यानी कि जो क्वेश्चन है इनको ज़रूर सॉल्व करें। और दूसरी बात, ये मैं शिफ्ट वाइज मेरे पास जो शिफ्ट आ रही है मैं उसी का करा पाऊंगा, आप मुझे शिफ्ट नहीं भेज रहे हैं। अगर अपनी शिफ्ट को आप भेजेंगे तभी मैं उसका सॉल्यूशन करा पाऊंगा, इसलिए आप पेपर भेजें अपने, नहीं तो फिर उसके बाद मैं टॉपिक वाइज करा दूंगा अगर आप शिफ्ट नहीं भेजेंगे। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, ठीक है। शेयर करें, अगर शेयर रिस्पॉन्स मिलते रहेगा, अच्छा मिलेगा तो मुझे भी आगे वीडियो बनाने का मन करेगा कि मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ बनाते रहनी चाहिए। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें और लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखें तो यहाँ पे मैंने आपको बताया ये दर्पण प्रतिबिंब होता है, मिरर इमेज है। तो यहाँ पे आप देखें मिरर इमेज में आपको सबसे पहले ये देखना, आप देखें कि ऑप्शन ज़रूर ध्यान में देना है। तो यहाँ पे देखें कि जो आपका होगा सबसे पहले अगर इसकी मिरर इमेज बनेगी तो ई आएगा, तो ई से शुरू होगा, ठीक है, यहाँ पे ई आएगा, ठीक है। तो आप देखें कि फर्स्ट ऑप्शन में ई से शुरू नहीं है तो ये आपके कैंसिल हो गए। उसके बाद आपको मैंने बताया आप हर क्वेश्चन में देखेंगे, हर पेपर में देखेंगे, आप देखें ई के बाद एल आएगा, फिर बी आएगा, ए आएगा। तो आप देखें चार ई एल बी ए आना चाहिए। तो आप देखें ई एल बी टी है तो ये भी नहीं होगा, और एक ही ऑप्शन बचा ई एल बी ए, ठीक है। अभी आप ये भूल जाइए कि दर्पण में कैसा दिखता है, वो भी आपका आसान है, ठीक है, उल्टा दिखेगा दर्पण में। तो यहाँ पे पहले ई आएगा फिर एल आएगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आप देख सकते हैं ई आया, एल आया, बी आया, ए आया, ठीक है। आसान से क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्वेश्चन यही है, नीचे आकृति में कागज़ के एक टुकड़े को मोड़ने का क्रम और उस मुड़े हुए कागज़ को काटने का तरीका दर्शाया गया है। इस कागज़ को खोलने पर यह कैसा दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको पता है अगर आपका फिगर ऐसे है, ठीक है, यहाँ पे है और यहाँ से इस तरीके से है, तो यहाँ पे आपको इसको इधर पलटना है, ठीक है, जहाँ को तीर की पूंछ है उस साइड आपको इसको पलटना है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ये फिगर है तो यहाँ पे बनेगा तो सेम इसके यहाँ जैसा यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं इस तरीके से आसान सा क्वेश्चन होता है और ऑप्शन जरूर ध्यान में देखें। तो यहाँ पे इस तरीके का बनेगा कि यानी कि इसके नीचे एक आएगा। आप देखेंगे सेकेंड ऑप्शन आपका कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे नहीं है। और आप देखें थर्ड ऑप्शन भी आपका कैंसिल हो जाएगा क्योंकि इसके नीचे आना चाहिए, थर्ड में भी नहीं है और फोर्थ में भी नहीं है। तो आप देखें बिना देखे आपका पहला आंसर हो जाएगा। फिर भी आप इसे कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐसा है नहीं। अगर ये इसके बाद ऊपर को जाएगा तो दो ऐसे बनेंगे यहाँ पे और एक यहाँ बनेगा, और यही पार्ट आपका इधर आ जाएगा तो आपके कैसे बनेंगे, ये और ये ऐसे बन जाएगा, ठीक है।
और ये और ये ऐसे, ठीक है। तो देख सकते हैं आसान सा क्वेश्चन है, इसका फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। बस आपको कैसे करना है ऑप्शन जरूर ध्यान में देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे नीचे चार शब्द दिए गए हैं, ठीक है, ऑड वन आउट का है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें क्या इसका आंसर होगा। पहले यहाँ पे आपको तीन जो होंगे उसमें कोई समानता होगी और एक अलग होगा। तो यहाँ पे आप देखें प्रोजेक्टर, कीबोर्ड, माइक्रोफोन, जॉयस्टिक है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा आप देखेंगे कीबोर्ड, माइक्रोफोन, जॉयस्टिक जो है ये आपके इनपुट डिवाइस है और जो प्रोजेक्टर है वो आउटपुट डिवाइस है। तो ये तीन के तीन आपके इनपुट डिवाइस हो गए, ठीक है, इनपुट डिवाइस है और ये आपका आउटपुट है। तो ऑड कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन प्रोजेक्टर। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, प्रोजेक्टर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें, ये भी ऑड वन आउट का है, लेटर ऑड वन आउट का है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या हो सकता है, आप देखें डी डब्ल्यू जेड ए आपस में अपोजिट है। अगर आप इनके नंबर लिखते हैं, ठीक है, अल्फ़ाबेट की पोजीशन लिखते हैं, तो आप देखें चार तेईस छब्बीस एक है, और यहाँ देखें इलेवन सोलह और ये आपका उन्नीस आठ है, और ये दस सत्रह, ये पोजीशन आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। मैंने बताया आप कैसे याद कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके अपोजिट है। आप देखेंगे जो भी अपोजिट होगा उसका सम जो होगा वो आपका कितना होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, ठीक है। एल का यहाँ पे एल आपका बारह और ये पंद्रह। तो आप देख सकते हैं जो अपोजिट है। अब देखो ये सब अपोजिट है, डी का अपोजिट डब्लू है और ये अपोजिट है। अब इनमें देखें क्या डिफरेंस है, ठीक है, क्या समानता। आप देखेंगे अगर आप बीच में देखें तेईस से आप देखें यहाँ पे प्लस तीन है, सोलह से उन्नीस प्लस तीन है, सत्रह से बीस प्लस तीन है और अट्ठारह से बारह प्लस चार है। तो आप देख सकते हैं इनमें जो समानता है, हैं तो ये अपोजिट, लेकिन समानता आप देख सकते हैं जो आपके शुरू के दो अपोजिट हैं और इन दो अपोजिट के बीच में। तो यहाँ पे plus three plus three plus three है और यहाँ पे प्लस फोर है। तो आपका कौन सा ऑड हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। दूसरा तरीका आप ये भी देख सकते हैं, आप देखेंगे कि अगर आपको ए से ए बी सी ऐसे आप लिखें, यहाँ पे एम तक आएगा और इसके अपोजिट आप ऐसे लिखें एन ओ पी यहाँ जेड। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले डी आ रहा है, ठीक है, डी आपका यहाँ आएगा और इसके बाद इसका अपोजिट नीचे वाली लाइन से आ रहा है, ठीक है, डी डब्ल्यू। उसके बाद देखें जेड आ रहा है, फिर ए आ रहा है। तो यानी कि पहला जो आपका लेटर है पहले तेरह में से, दूसरा बाद के तेरह में से। लेकिन आप फोर्थ ऑप्शन देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे कि जो पहला लेटर है अल्फ़ाबेट है वो आपकी दूसरे लाइन से है, ठीक है, दूसरे तेरह से, ठीक है। ऐसे भी आप समझ सकते हैं, ऐसे भी इसका आंसर हो जाएगा। लेकिन आपका जो सही तरीका है वो फर्स्ट ऑप्शन से ही, फर्स्ट तरीके से आप देख सकते हैं, फोर्थ आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसको भी आप देख सकते हैं, ऐसे लॉजिक भी, ये भी आपका ठीक ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें सिलोलिज्म का क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आप देखें सभी ऊँट चमगादड़ हैं, आप देखें इसका फिगर बनाइए, खुद से करें, ठीक है। मैंने यहाँ पे आपके लिए आंसर भी हाइड किए हैं, आप खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, पहले खुद से प्रैक्टिस करें फिर देखें क्या है आंसर। तो यहाँ पे आप देखें सभी ऊँट चमगादड़ हैं, ये आप ऊँट बना लीजिए। तो ये जो ऊँट है सभी ऊँट क्या हैं, चमगादड़ हैं, ठीक है। आपको एग्जाम में पूरा नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं, इतना टाइम नहीं है। सभी ऊँट चमगादड़ हो गए, कोई भी चमगादड़ तोता नहीं है, ठीक है, कोई भी चमगादड़ तोता नहीं है, तोता यहाँ आ जाएगा आपका। उसके बाद बोला है कुछ ऊँट शेर हैं, ठीक है, कुछ ऊँट जो हैं वो आपके शेर हैं।
तो यहाँ देखें क्या ऑप्शन होगा। पहला है आपका कुछ चमगादड़ निष्कर्ष, कुछ चमगादड़ शेर हैं। तो आप देखेंगे कुछ चमगादड़ जो हैं ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चमगादड़ शेर हैं, तो पहला सही हो गया। दूसरा आप देखेंगे, दूसरा ऑप्शन क्या है, कोई भी तोता ऊँट नहीं है। तो आप देखेंगे कोई भी तोता ऊँट नहीं है, ये भी सही है, तो सेकंड ऑप्शन भी आपका सही होगा। तीसरा आप देखेंगे कोई भी तोता शेर नहीं है, तो तोता और शेर के बीच में आपको कोई संबंध दिख नहीं रहा है, ठीक है। आप देखेंगे कथन में भी आपको तोता और शेर के बीच में कोई ऐसा संबंध है नहीं, तो आपका ये ये जो थर्ड निष्कर्ष हो जाए ये गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो आंसर होगा फर्स्ट और सेकंड अनुसरण करते हैं, ठीक है, फर्स्ट निष्कर्ष फर्स्ट और दोनों अनुसरण करते हैं सेकंड, तो आपका आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से ही आपको पता होना चाहिए बेसिक, तो आप इसे आसानी से कर लेंगे। अगर आपने सिलोजिज्म पढ़ा होगा तो आसानी से आप इस क्वेश्चन को कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे आपका, यहाँ पे देखें दिए गए विकल्पों में से वह आकृति चुनें जो निम्न श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। तो यहाँ पे किस तरीके से करेंगे, ये लंबा फिगर है, ठीक है, इसमें भी टाइम जरूर लग रहा है बच्चों का, तो इसको किस तरीके से आप कर सकते हैं। आप मान लीजिए सबसे पहले ये बीच में आप स्क्वायर बना लीजिए, ठीक है। मैं किस तरीके से बता रहा हूँ आप देखेंगे ऑप्शन, लेकिन इसमें आप ऑप्शन को हमेशा ध्यान में रखेंगे। तो आप सबसे पहले इक्वल को लेकर चलें, तो इक्वल आप देखेंगे पहले फिगर में आपका यहाँ पे था, ठीक है, पहले में यहाँ पे था, दूसरे में बीच में आ गया, ठीक है, यहाँ बनाती जाइए, दूसरे में बीच में आया, फिर उसके बाद तीसरे में देखें इसके ऊपर आ गया, और चौथे में देखें फिर से यहाँ आ गया, ठीक है, फिर से नीचे यहाँ इस साइड पर आ गया, ये देख सकते हैं आप, ये बना रहा हूँ। और उसके बाद पाँचवें में देखें फिर से ऊपर आ गया, तो पाँचवें में यहाँ पे आ गया फिर से। तो अब इसके बाद जब पांचवी जो पोजीशन है यहाँ पे आप देख सकते हैं पांचवें में यहाँ आ गया, और इसके बाद कहाँ जाएगा, बीच में जाएगा, ठीक है। जो आंसर है ये देखें, इसके बाद जो ये इक्वल का साइन होगा ये बीच में जाएगा। तो यहाँ से रिपीट कैसे हुआ आप देख सकते हैं, सबसे पहले फर्स्ट में यहाँ पे था, ठीक है, मैं आपको ये दिखा दूँ, सबसे पहले यहाँ था, इसके बाद यहाँ गया, ठीक है, फिर इसके बाद ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर से ऊपर आ गया, तो फिर से बीच में आएगा। समझ में आ रहा है कैसे मैंने बोला, तो बीच में आ गया, आपको ऐसे ही करना है, ऐसे बीच में आ गया तो आपका कौन सा ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा, तो आपका थर्ड ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा। आप देखें कि यहाँ पे सेकेंड, फर्स्ट और फोर्थ में बीच में, तो आपका एक ऑप्शन कैंसिल हो गया। उसके बाद आप देखें, आप इसके बाद आप सर्किल को ले लीजिए, ठीक है, सर्किल को हम फिर से देखते हैं, ये आपका बना है सर्किल, आपका सबसे पहले कहाँ पर है, यहाँ पे, उसके बाद दूसरी पोजीशन इसकी यहाँ आई, ठीक है। आप देखें ये आपको ध्यान में रखना है, पहले यहाँ है, दूसरे फिगर में कहाँ पे है, दूसरे फिगर में यहाँ पे, तीसरे में यहाँ आ गया, और चौथे में फिर से बीच में आ गया, और पाँचवें में कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, ठीक है। पाँचवें में आपका फिर से ऊपर आ गया, तो अब पाँचवें में यहाँ है तो छठे में कहाँ जाएगा, छठे में आपका नीचे आ जाएगा। तो ये जो फिगर आपका आएगा ये आपका पाँचवें में यहाँ पे था, तो छठे में आपका यहाँ आ जाएगा। तो अब देखें ऑप्शन एलिमिनेट करें, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन देखेंगे, फर्स्ट ऑप्शन में आपका यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, तो ये तो नहीं होगा क्योंकि आपका यहाँ पे बीच में क्या आना है, इक्वल और आपका सर्किल आना है। तो आप देखेंगे फोर्थ ऑप्शन भी कैंसिल हो जाएगा और आपका बचेगा कौन सा, सेकंड ऑप्शन। तो सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आपको पूरा चेक करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं। और भी आपको तरीका आता है आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ इससे आपका ये आसानी से हो जाएगा, ठीक है। आपने देखा एक आप कोई भी जो यहाँ पे चिन्ह दिया गया है, साइन दिया गया है, उसकी पोजीशन देखें। आप देखेंगे पहले में यहाँ गया, दूसरे में यहाँ, तीसरे में, चौथे में, पाँचवें में यहाँ आया, तो फिर छठे में फिर से उसकी पोजीशन वहीं पर आ जाएगी। समझ रहे हैं ना जो मैं कह रहा हूँ? आपने देखा होगा जिस तरीके से मैंने बताया, आप इसी तरीके से इसे करें तो आपको आसानी होगी और ऑप्शन ज़रूर ध्यान में दें, ठीक है। और भी तरीका आप अपना अपना सकते हैं जो आपको आता है, ठीक है, जिसमें आप कंफर्ट है उसे उसी उससे करें, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे आपका इसका आंसर हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे, ठीक है, वेन डायग्राम का है, select the set of classes the relationship among which is best illustrated by following Venn diagram. तो यहाँ पे देखें इस वेन डायग्राम को कौन यहाँ पे दिखाता है, तो स्टेशनरी पेंसिल स्टेपलर है, तो इसका जो फिगर बनेगा स्टेशनरी में आपका पेंसिल भी आ जाता है और स्टेपलर भी आ जाता है, तो ये फिगर तो होगा नहीं, ये कैंसिल हो गया। दूसरा वेजिटेरियन वुमेन सिस्टर है, तो आपकी जो सिस्टर होंगी वो सारी वुमेन होंगी, तो सिस्टर के अंदर वुमेन आ जाएगा, ठीक है, वुमेन ऐसे आएगा तो ये फिगर तो है नहीं, तो इसे भी आप कैंसिल कर देंगे। नेक्स्ट आप देखें गर्ल्स इंटेलिजेंट बॉय, तो यहाँ पे आप देखेंगे ये जो पहला वाला आएगा ये इंटेलिजेंट होगा और ये आपका गर्ल्स होगी और ये आपकी बॉयज़ हो गए, तो यानी कि आप कह सकते हैं कुछ बॉयज़ भी आपके इंटेलिजेंट हो सकते हैं, कुछ गर्ल्स भी, और अदर लोग भी आपके इंटेलिजेंट हो सकते हैं। तो यहाँ पे ये फिगर बन जाएगा, इसका आंसर आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। पहले आप इसे खुद से करें, आप देखें कोडिंग डिकोडिंग का अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा रहा है इस तरीके का और इसमें टाइम लग रहा है जिससे पेपर थोड़ा टफ लग रहा है आपको। तो इसे आप पहले खुद से करें, पॉज कर ले वीडियो, पहले आप देखें खुद से आपसे हो रहा है या नहीं हो रहा है, और कमेंट करें आपसे होता है तो, और वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें। तो यहाँ पर देखें पेमेंट को क्या लिखा गया है, तो यहाँ पर आप देखेंगे P A Y M E N T, payment को लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है। मैं थोड़ा यहाँ पे दूर दिख रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। छः, दस, अट्ठारह, चौदह, ग्यारह, पंद्रह, बीस, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें अगर आप इनकी पोजीशन लिखेंगे ना पेमेंट की सोलह, एक, पच्चीस, तो उससे ये सॉल्व नहीं होगा, वो अलग अलग डिफरेंस आ जा रहा है तो उससे सॉल्व नहीं होगा। तो यहाँ पे जो लॉजिक है मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ ताकि आपका टाइम यहाँ पे वेस्ट ना हो। इससे पहले मैं कोडिंग डिकोडिंग का बेसिक भी बता चुका हूँ और कई सारे क्वेश्चन भी करा चुका हूँ, ठीक है। अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं है तो आप उसे पहले ज़रूर करें। तो यहाँ पर जो लॉजिक है आप देखेंगे सबसे पहले क्या किया गया है, P A Y M E N T को आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा गया है इनके अल्फ़ाबेट को, यानी कि अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि सबसे पहले क्या आता है इसमें, आप देखेंगे सबसे पहले ए आता है, तो आपने ए को यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद आप देखेंगे ए के बाद क्या आता है, ए के बाद आपको मिलेगा ई आता है, ई के बाद आप एम है, एम के बाद एन आएगा, एन के बाद आपका कौन सा है, पी है, फिर टी है, फिर वाई है। तो सबसे पहला जो मैंने काम किया वो क्या किया, इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख दिया। अब इसके बाद इनकी पोजीशन आप देखें, इसकी वन है, इसकी फाइव है, इसकी थर्टीन है, इसकी फोर्टीन है, और ये आपका कितना है, सिक्सटीन है, ये ट्वेंटी है, ट्वेंटी फाइव है। तो अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पे लॉजिक क्या है, मैंने सबसे पहले क्या किया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखा, इसके बाद इनकी पोजीशन लिखी। अब आप देखें एक से छः हुआ तो आपका क्या हुआ, प्लस फाइव हुआ, पाँच से दस हुआ प्लस फाइव हुआ, तेरह से अट्ठारह हुआ प्लस फाइव हुआ, और यहाँ पे चौदह को पोजीशन को कुछ भी नहीं हुआ, इसमें प्लस जीरो हुआ, आपका चौदह को चौदह लिख दिया। यहाँ पे देखेंगे सोलह से ग्यारह हुआ, कितना हुआ, माइनस फाइव हुआ, बीस से पंद्रह हुआ माइनस फाइव हुआ, पच्चीस से बीस हुआ माइनस फाइव हुआ। लॉजिक आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिखना है। उसके बाद आप देखें लॉजिक क्या है, शुरू के तीन में प्लस फाइव प्लस फाइव है, फिर जो बीच में है उसे सेम लिखा गया है, चौदह को चौदह प्लस जीरो, फिर माइनस फाइव माइनस फाइव है। अब आप इसे चाहे जस्टिफाई में भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर जस्टिफाई को मैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखूंगा, सीधे लिख रहा हूँ ताकि आपके समझ में आ जाए, तो जस्टिफाई को अगर मैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखूंगा तो आपके पास क्या आ जाएगा, एफ आएगा सबसे पहले, फिर आपके पास आई, फिर जे, फिर एस, फिर टी, फिर यू, फिर वाई। अब इनकी पोजीशन देखो, छः नौ आपके पास कितना है, दस है, उन्नीस है, और ये आपका बीस, इक्कीस और पच्चीस। तो अब देख लीजिए, लॉजिक लगा लीजिए आप। यहाँ पे देखें छः से ग्यारह प्लस फाइव किया, ठीक है, इलेवन है, फिर यहाँ पे प्लस फाइव किया, नौ पाँच चौदह हो जाता है। देखें आप यहाँ पे यही लिखा गया, यहाँ पे दस में पाँच करेंगे इलेवन फोर्टीन फिफ्टीन होगा, और उन्नीस को उन्नीस लिखा गया, और बीस में माइनस फाइव करेंगे यहाँ पे आप, ठीक है, यहाँ पे माइनस फाइव करना है तो बीस से पंद्रह आ जाएगा, और इक्कीस से माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास सोलह आएगा, और यहाँ पे माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। तो इसी तरीके से आप कंपेयर को करें, ठीक है, कंपेयर को C O M P A R E. तो सबसे पहले जो स्टेप है वो मैंने आपको बताया, आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ। एग्जाम में आप इसे कैसे करेंगे, एक आपने कर लिया, यहाँ आपको लॉजिक आ गया तो आपको दूसरा चेक करना नहीं है, ठीक है, टाइम ज़्यादा लगेगा, तो आप सीधे आंसर भी इसे कर सकते हैं, ठीक है, जो आपको पूछा गया वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लीजिए, आपका क्या होगा, ए आएगा, सी आएगा, E M O P R. तो अब इनकी पोजीशन क्या है, एक है, तीन, पाँच, ठीक है, एम की तेरह, पंद्रह, सोलह, अट्ठारह। तो अब क्या करना है, लॉजिक आप देखो, पहले तीन में प्लस फाइव करना है, यहाँ पे प्लस फाइव करेंगे तो आपके पास सिक्स आ जाएगा, और तीन में प्लस फाइव करेंगे तो एट आएगा, और यहाँ पे फाइव में प्लस फाइव करेंगे तो टेन आएगा, और बीच वाले को तेरह को तेरह ही लिखना है, प्लस जीरो करना है, और यहाँ पे आप इसके बाद जो बाद के तीन है इसमें माइनस फाइव टेन आएगा, यहाँ माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, इलेवन आएगा, यहाँ माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, थर्टीन आएगा। तो आप देखें कि ये ऑप्शन में है तो आपको नज़र आएगा, आपको लास्ट ऑप्शन नज़र आएगा, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन सिक्स एट, ठीक है, आप देख सकते हैं six eight ten thirteen ten eleven thirteen. तो आपको समझ में आ गया क्या लॉजिक है। फिर से आपको बताता हूँ, सबसे पहले आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना है, फिर शुरू के तीन में जो है minus plus five plus five plus five है, फिर प्लस जीरो है, फिर बाद के तीन में माइनस फाइव माइनस फाइव। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगर अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे देखें ये आपका रिपीटेड सीरीज का है। तो रिपीटेड सीरीज में मैंने आपको बताया है रिपीटेड सीरीज में क्या होता है, एक सीरीज होती है वो आपकी रिपीट होती है बार बार, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को करने का तरीका एक ये है, आप ऑप्शन से कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप इसमें ग्रुप बना लीजिए। अगर आप इसमें ग्रुप बनाएंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। जैसे मैं करता हूँ, आप देखें यहाँ पे अगर ग्रुप बना के देखें कितने ग्रुप बनेंगे, तो मैं आपको सीधे बता देता हूँ। अब यहाँ पे किस कैसे ग्रुप बनेंगे। यहाँ पे आपके टोटल आप इसको काउंट करेंगे तो आपको बीस मिलेंगे। आपने देखा टोटल जो ब्लैंक है उसे ऐड करके यहाँ पर टोटल जो आपकी अल्फ़ाबेट है वो बीस है, अल्फ़ाबेट और ब्लैंक मिलाकर, ठीक है। तो इसका जो आपका बनेगा फाइव इंटू फोर का या फोर इंटू फाइव का। तो आपको ग्रुप बनाना है, यानी कि फाइव अल्फ़ाबेट के चार ग्रुप बनेंगे। तो यहाँ पे आप देख लें फाइव के बना लें, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, फाइव का एक ग्रुप, दूसरा एक दो तीन चार, तीन दो पाँच एक ग्रुप, तीसरा आप देखेंगे तीन दो पाँच एक ग्रुप और ये एक ग्रुप। तो अब इसमें से आप अब क्या करना होता है, किसी भी एक ग्रुप को आप दूसरे ग्रुप से देखते हुए फिल कर लीजिए, क्योंकि आपका एक ही ग्रुप रिपीट हो रहा है बार बार, यही होता है इसमें। तो आप देखें जो आपका एक ग्रुप है पी क्यू डी एच है, तो इसको देखते हुए आप देखें तो यहाँ पे थर्ड पोजीशन में यहाँ देखेंगे आप, ये इसे देखें तो यहाँ पे एम आ रहा है, तो आपका एक ग्रुप फिल हो गया। तो पहला एक ग्रुप फिल हो गया, इसे देखते हुए सारे ग्रुप फिल कर लीजिए। तो यहाँ पे आपका पहले में आपका आ जाएगा एम, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे पी आएगा, और यहाँ पे आप देखेंगे लास्ट में आपका क्या है, इसी ग्रुप को देखते हुए एच आ जाएगा, और इसके बाद आप देखें क्यू, और यहाँ पे लास्ट में पी आएगा, यहाँ पे कौन सा आएगा एम, यहाँ पे डी आएगा, और यहाँ पी और ये क्यू एम। तो आपका जो यहाँ पे पूछा गया वो क्या हो जाएगा, M P M P H Q D P M. तो आप देखें ये कौन से ऑप्शन में, तो आपको नज़र आएगा M P H Q D P M third option में। तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आसानी से आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको समझा भी दिया, आपको ग्रुप बनाना है, ग्रुप बनाते अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ना, आपको सीधे ही ये दिख जाएंगे कि ये कैसे ग्रुप बन रहे हैं, कितने के ग्रुप बन रहे हैं। आप देखेंगे पहला ग्रुप ही जो है P Q M D H, यही रिपीट हो रहा है चार बार, ठीक है, समझ में आ गया होगा। इसका मैंने बेसिक भी बताया है आपको, कराया भी, आप वहाँ भी देख सकते हैं इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका ऑड वन आउट का है। तो यहाँ पे आप देखें, इसमें आप देखें क्या लॉजिक होगा, सोचें पहले खुद से करें फिर देखें क्या सॉल्यूशन है, ठीक है। तो यहाँ पे जो लॉजिक है आप देखेंगे 25 से 89 है, 25 से 89 है, तो इसमें जो गैप है यानी कि कितना जोड़ा गया, प्लस 64 जोड़ेंगे तो आपके पास 89 आएगा। दूसरे में आप देखेंगे 61 से 97 है, तो 97 में आपका कितना गैप है, आप कितना जोड़ेंगे, प्लस 36 जोड़ेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे 56 है, 56 से आपको 136 में जाना है तो आपको कितना ऐड करना पड़ेगा, प्लस 80 करना पड़ेगा। उसके बाद 78 से 127 जाने के लिए आपको कितना जोड़ना पड़ेगा, प्लस 49।
तो अब देखें इनमें क्या सिमिलैरिटी है। तो यहाँ पे आपको देखना है, आपको सिमिलैरिटी दिख जाएगी। मैं बेसिक भी बनाया है, अलग से वीडियो भी बनाया है। आप देखें स्क्वायर देखेंगे, आप देखेंगे जो गैप है ना, पहले वाले में 64 का है यानी कि ये 8 का स्क्वायर है, दूसरे वाले में गैप जो है 36 का, 6 का स्क्वायर है और लास्ट वाले में 7 का स्क्वायर है, जबकि यहाँ पे 80 जो है किसी का भी स्क्वायर नहीं है। तो ऑड कौन सा हो जाएगा आपका, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा लॉजिक, इसी तरीके का लॉजिक है। और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को शेयर करें, ठीक है, रिस्पॉन्स दें, ठीक है, कमेंट करें, और जितना ज़्यादा रिस्पॉन्स अच्छा मिलेगा मुझे भी अगली शिफ्ट भी बनाने के लिए अच्छा रहेगा। और प्लीज़ अपनी शिफ्ट ज़रूर भेजें, अगर आप शिफ्ट भेजेंगे तो शिफ्ट वाइज कराऊंगा, नहीं तो मैं अगला जो अगर मुझे शिफ्ट नहीं मिलेंगी तो मैं आपको टॉपिक वाइज करा दूंगा, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी करा दूंगा, मुझे उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें आपका नंबर सीरीज का है। तो यहाँ पे देखें इसे किस तरीके से आप करेंगे नंबर सीरीज को। तो यहाँ पे सिंपल सा है, आप देखें या तो गैप देख के भी कर सकते हैं, दूसरा आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करके भी कर सकते हैं। ये मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ। अगर आप देखेंगे पहला से दूसरा नंबर कैसा आ रहा है, अगर आप पाँच को दो से मल्टीप्लाई करते हैं और इसमें एक जोड़ते हैं तो पाँच दूनी दस प्लस इलेवन आपको दूसरा नंबर मिला। तीसरे में आप इलेवन को टू से मल्टीप्लाई करें, फिर इसमें आपका ग्यारह दूनी बाईस प्लस तीन जोड़ें तो आपको पच्चीस मिल रहा है। आपको समझ में आएगा। आप देखो पच्चीस को आपने दो से मल्टीप्लाई किया और कितना ऐड किया, फाइव ऐड किया, तो पच्चीस दूनी पचास प्लस पाँच पचपन, ठीक है। आप देख रहे हैं पहले वन फिर थ्री फिर फाइव, यानी कि यहाँ पे ऑड नंबर को हम ऐड कर रहे हैं, दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और अगला नंबर लाने के लिए दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और उसमें ऑड नंबर ऐड करते हुए जा रहे हैं। तो अब नेक्स्ट क्या आएगा, पचपन को आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास एक सौ दस आएगा। पचपन को दो से मल्टीप्लाई करने में आपके पास एक सौ दस आएगा और एक सौ दस में आप कितना ऐड करेंगे, सेवन, ठीक है, तो सेवन ऐड करेंगे तो आपके पास एक सौ सत्रह मिल जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे एक सौ सत्रह को आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, दो सौ चौंतीस। दो सौ चौंतीस में आप नौ ऐड करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, दो सौ तैंतालीस आ जाएगा। समझ में आ रहा होगा। अब देखो दो सौ तैंतालीस को आप डबल करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, दो सौ तैंतालीस का आप डबल करेंगे तो आपके पास चार सौ अस्सी और चार सौ छियासी आ जाएगा, ठीक है। चार सौ छियासी में आप इलेवन जोड़ेंगे, ठीक है, इलेवन जोड़ेंगे तो चार सौ छियासी में यहाँ पे चार सौ छियासी आएगा और इलेवन जोड़ेंगे तो छः एक सात आठ एक नौ और चार, चार सौ सत्तानब्बे इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ रहा होगा आपको, आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे देखें परमिट को आपको लिखा गया G R N G R N I V K, तो यहाँ पे और आपको कंड्यूस को बताना है। तो सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, ये आपके अपोजिट दिए गए हैं, ठीक है, क्रॉस पैटर्न में अपोजिट दिए गए हैं। आपको समझाने के लिए मैं कैसे समझा रहा हूँ देखें देखें, ठीक है, ये अपोजिट है, आपको अपोजिट याद होनी चाहिए तो आपको दिख जाएगा। देखो परमिट है P R P E R M I T, permit को लिखा गया है G R N I V K. तो आप देखें टी का अपोजिट जी होता है गिफ्ट टेक करके, आई का अपोजिट are है, ठीक है, अपोजिट दिया गया, ठीक है, और एम का अपोजिट आपका एन है, आर का अपोजिट आपका आई है, ई का अपोजिट आपका वी है और पी का अपोजिट के है। समझ में आ गया किस तरीके से। तो सेम कंड्यूस का अपोजिट देख लीजिए, कंड्यूस में सी वाई, सॉरी, कंड्यूस का देखें C O N D U C, ठीक है। तो पंखा ऑफ करके मेरे को फ़ैन ऑफ किया है तब चलाना पड़ रहा है, गर्मी भी बहुत हो रही है, ठीक है, तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही है। तो यहाँ पे आप देखें ई का अपोजिट देखेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ई का अपोजिट आपका क्या होता है, वी होता है, और सी का अपोजिट आपका एक्स होता है। आप ऑप्शन देखें तो ऑप्शन से भी आप एलिमिनेट करके लगा सकते हैं अगर आपको लॉजिक मिल गया। यहाँ पे आप देखें यू का अपोजिट क्या होता है, एफ होता है, डी का अपोजिट क्या होता है, डब्लू होता है, और एन का अपोजिट क्या होता है आपका, एम होता है, और ओ का अपोजिट लव करके याद कर सकते हैं, एल होता है, और सी का अपोजिट आपका एक्स, ठीक है। तो आप देखें V X F W M L X, तो कौन से ऑप्शन में ऐसा V X F, V X F W M L X, तो आपको फोर्थ ऑप्शन में दिखा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपका स्टेडियम में एक खिलाड़ी की ओर संकेत करते हुए संजना ने कहा, ठीक है, संजना ने कहा वह मेरी, तो आप यहाँ पे बना लीजिए, ये आपकी संजना है, ठीक है। संजना ने कहा वह मेरी दादी के, तो यानी कि इससे ऊपर एक आएंगे, इसके पिताजी आएंगे, इसके ऊपर दादी आ गई, तो दादी लिख दीजिए यहाँ, ठीक है। तो वह मेरी दादी के इकलौते बेटे, तो इकलौते बेटे जो होंगे वो इसी के आपके संजना के पापा होंगे, इकलौते बेटे, इकलौते बेटे के इकलौते दामाद का, तो दामाद आपका यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, दामाद आप ये कह सकते हैं, इकलौते बेटे दामाद हो जाएंगे, दामाद का इकलौता बेटा है, तो ये जो बेटा है ये आपका खिलाड़ी है, ठीक है, खिलाड़ी, तो ये दामाद आपका यहाँ पे, ये दामाद हो गया। अब खिलाड़ी है तो यहाँ पे पूछा गया उस खिलाड़ी के पिता का संजना से क्या संबंध है, तो ये खिलाड़ी है, खिलाड़ी के पिता संजना के क्या होंगे, संजना के हस्बैंड होंगे, आप कह सकते हैं, तो पति यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, फिर से आप देख लीजिए, स्टेडियम में एक खिलाड़ी की ओर संकेत करते हुए संजना ने कहा वह मेरी दादी के इकलौते बेटे, इकलौते बेटे ये हो गए, इकलौते बेटे के, इकलौते बेटे के इकलौते दामाद, तो इकलौते दामाद हैं तो दामाद जो होंगे संजना के हस्बैंड ही होंगे, इकलौते हैं तो इकलौते दामाद हो गए, और दामाद का बेटा है, इकलौता बेटा है, तो जो बेटा है वो खिलाड़ी है, तो समझ में आ गया होगा। तो संजना के क्या हैं, जो खिलाड़ी के पिता हैं वो आपके पति हैं, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, बारह का एक सौ छत्तीस है, एक सौ अट्ठासी का बताना है, चौबीस का पाँच सौ अड़सठ है। तो मैंने आपको बताया है ये आसान से क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, आपको स्क्वायर, ठीक है, कोई क्वेश्चन आपको टिपिकल हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आप स्क्वायर ध्यान में रखेंगे तो आपको आसानी से लॉजिक आ जाएगा और प्रैक्टिस करेंगे। तो मैं कई सारे पेपर के प्रैक्टिस करा चुका हूँ इस टाइप के, एनालॉजी, नंबर सीरीज, इससे सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस, सी जी एल दो हज़ार उन्नीस, सी पी ओ में करा चुका हूँ, ठीक है, बहुत सारे मैं अपने पेपर कराएँ, प्रैक्टिस सेट कराएँ, आपको क्वेश्चन की कोई कमी नहीं मिलेगी, आप उनकी प्रैक्टिस करें, लेटेस्ट क्वेश्चन है वो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखें बारह का एक सौ छत्तीस है, तो आप देखें स्क्वायर देखें, बारह का अगर आप स्क्वायर करते तो आपके पास कितना आता है, वन फोर्टी फोर आता है। तो एक सौ छत्तीस कैसे आएगा, माइनस एट करेंगे तो आपको वन थर्टी सिक्स मिल गया, ठीक है, ये लॉजिक यहाँ पे है। तो अब इसी लॉजिक को आप यहाँ लगा लिए, चौबीस का स्क्वायर करेंगे तो चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर होता है, पाँच सौ छिहत्तर में से आप माइनस आठ करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइव सिक्सटी एट मिलेगा। तो अब बस सेम लॉजिक हो गया, ठीक है, सेम पैटर्न है। तो यहाँ पे आपको 188 चाहिए तो ऑप्शन देख लीजिए, तो यहाँ पे 188 है, तो अगर आप 14 का स्क्वायर करेंगे तो 196 आएगा, 196 में से 8 घटाएंगे तो आपको 188 मिल जाएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 14 आ जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। इसमें कुछ ऐसा है नहीं कुछ अलग, तो सिंपल सा है, तो इसका आंसर 14 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे क्या है, एक पासे को तीन अलग अलग स्थितियाँ दर्शाई गई हैं, वह प्रत्येक चुने जो एन अक्षर वाले फलक के विपरीत फलक पर आएगा। तो डाइस में क्या होता है, इसमें आपको देखना है कि आपको एन के विपरीत बताना है। तो आप देखें फर्स्ट वाला आप फिगर देखें, दो ही दो फिगर को आप कंपेयर कर लें, ठीक है। तो किस तरीके से करते हैं आप देखें, यहाँ पे एन है और एस कॉमन है, तो यहाँ भी आपका एस है, तो एस एस वाला कॉमन करें और इसे आप किस तरीके से करें, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिखें। तो फर्स्ट फिगर में आपका पहले एस है, फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप देखेंगे एन आएगा, फिर परसेंट आएगा। उसके बाद आप इस फिगर में देखें तो यहाँ पे एस है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा दीजिए, पहले एस है, फिर उसके बाद आपका हैज आएगा और हैज के बाद आपका डॉलर आएगा। तो आप देखें यहाँ पे जो आपका सॉरी एंड आएगा, तो यहाँ पे देखें एन के विपरीत में कौन सा है, हैज है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, हैज हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है, ये भी आपका एनालॉजी का क्वेश्चन है, वर्ड एनालॉजी है। इसमें आपको क्या है, इसमें आपको नॉलेज होनी ज़रूरी होती है, आपको पता होनी चाहिए चीज़ें। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सिंपैथी और एफिनिटी क्या है, तो ये आपके क्या है, ये आपस में सिनोनिम है, ये दोनों आपके सिनोनिम है। इंग्लिश में भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये आपके कौन से सिनोनिम है, पर्यायवाची आप कह सकते हैं, सहानुभूति और अनिरुक्ति। तो आपको ऑप्शन में से ही सेम ढूंढना है। तो ऑप्शन में आप देखेंगे आपका क्या है, ट्रैंक्विल व सीरीन, ठीक है, ये आपके सिनोनिम है, सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। और हिंदी में आप देखेंगे शांत चित्त और धीर, ठीक है, शांत चित्त और धीर का मतलब क्या हो गया, दोनों आपका सिनोनिम है, पर्यायवाची है, तो इसका आंसर आपका फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो ये तो आपका आसान सा क्वेश्चन होता है, ठीक है। इसमें आपको ऑप्शन से लेना है, ऑप्शन से आप इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट इसमें ऑप्शन रख के आपको बता दूँ, इसमें कोई आपको कुछ सीखना है नहीं, कुछ नया है नहीं, सिंपल सा है। आप देखेंगे अट्ठारह है, बारह है और फोर है, फाइव है, सिक्स है, फिफ्टी थ्री है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो इसका आंसर है वो आपका थर्ड ऑप्शन इसमें आएगा। तो थर्ड ऑप्शन को अगर आप पुट करते हैं यहाँ पे इंटू आप सारे चेक कर सकते हैं, ठीक है, इसमें कुछ नया नहीं है। और आपका डिवाइड प्लस माइनस इक्वल, तो आप देखें चार तिया बारह और अट्ठारह तिया कितना हो जाएगा, अठारह जो है अट्ठारह तिया चौवन, चौवन plus five minus six equal to fifty three हो जाएगा। ये फिफ्टी नाइन आएगा, फिफ्टी नाइन माइनस सिक्स आपका कितना आ जाएगा, फिफ्टी थ्री आ जाएगा। तो ये आपका fifty three plus equal to fifty three हो गया, दोनों बराबर आ गए, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो ये आपका Reasoning सेट का है, Reasoning सेट के भी मैं बहुत सारे क्वेश्चन करा चुका हूँ। तो इसमें आपको क्या करना होता है, इसमें आपको इसमें रिलेशन ढूंढना पड़ता है, फिर सेम ऑप्शन देखना पड़ता है। आप देखें, अगर आप इसमें देखेंगे, अगर आप नौ और इक्कीस को आप ऐड करते हैं तो आपके पास कितना आता है, नौ और इक्कीस को आप ऐड करेंगे तो आपके पास आता है तीस, ठीक है। और तीस को आप किससे मल्टीप्लाई करें, तीस को आप अगर चार से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास आएगा एक सौ बीस, एक सौ बीस में आप चार जोड़ेंगे तो आपके पास एक सौ चौबीस आ जाएगा। तो आपको लॉजिक क्लियर होगा, आपने पहले दो को ऐड करना है और उसको चार से मल्टीप्लाई करके उसमें चार ऐड करना है। तो ऐसा ही ऑप्शन में करेंगे, अगर आप सोलह और पाँच को ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, इक्कीस आएगा। इक्कीस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, एट्टी फोर आएगा, उसमें चार ऐड करेंगे एट्टी एट आ जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन होगा नहीं। सेकंड आप करेंगे चौदह और अट्ठावन को आप पहले ऐड करेंगे, फिर डबल इसका फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बारह तो नहीं आएगा, तो बहुत ही कम हो गया, ज़्यादा आएगा, तो ये भी ऑप्शन कैंसिल हो गया। नेक्स्ट आप थर्ड ऑप्शन को चेक करेंगे तो यहाँ पे आप देखें सत्रह प्लस सैंतीस को आपने ऐड किया, सत्रह और सैंतीस आपका कितना हो जाएगा, इसे ऐड करके आपके पास आएगा फिफ्टी फोर। इसके बाद हमें क्या करना है, फोर से मल्टीप्लाई करना है, फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। चार चौको सोलह की छः, एक, और आपके पास पाँच चौको बीस और एक इक्कीस, दो सौ सोलह आएगा। फिर हमें क्या करना है, जो लॉजिक हमने ऊपर लगाया है वही सेम लॉजिक आपका ऑप्शन में वो, दो सौ सोलह प्लस चार दो सौ बीस आ गया। तो देखो सेम लॉजिक से आपका आंसर आ रहा है, तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आप और लॉजिक भी सोच सकते हैं, कुछ नया लॉजिक आता है तो आप कमेंट जरूर करें, ठीक है। तो ये भी आपका एक लॉजिक है, ठीक है, आसान से है, दो सौ बीस इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करें, इसमें क्या होगा, ठीक है, ये आपका लेटर सीरीज का है। तो यहाँ पे आप देखें कैसे गए, तो टी से आप देखें वाई गए, तो टी से वाई गए तो आपने बीस होता है, इनकी पोजीशन आपको मालूम होनी चाहिए आप, ठीक है। अब मैं सीधे लिखूंगा, टी से वाई गए तो प्लस फाइव किया, और वाई से आप नेक्स्ट में गए तो आपका प्लस जीरो किया, और वाई से फिर डी में गए तो आपने क्या किया, प्लस फाइव किया, तो यहाँ पे वाई से डी जाने के लिए प्लस फाइव किया। देखो वाई से जेड जाएंगे छब्बीस हो जाएगा, फिर शुरू से वन से स्टार्ट हो जाएगा, तो वन से वन टू थ्री फोर तो प्लस फाइव किया। उसके बाद डी से आप गए फिर प्लस जीरो हुआ। अब आप देखेंगे डी से आप नेक्स्ट जाएंगे तो प्लस फाइव करेंगे, और डी में आप प्लस फाइव करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, डी की पोजीशन होती है चार, प्लस फाइव करेंगे तो आपके पास नौ आएगा, तो नौ का मतलब आपका क्या हो गया, आई। तो यहाँ पे जो पहला आएगा वो आई आएगा, ठीक है। तो आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, पहला आई आ गया। अब दूसरा देखें, ए से ए में गए प्लस जीरो किया, और ए से एफ में गए प्लस फाइव किया, एफ से आपका एफ में गए प्लस जीरो, और एफ से आपका के में गए प्लस फाइव। तो अब यहाँ पर के से नेक्स्ट में प्लस जीरो करेंगे, ठीक है। आप देख रहे हैं लॉजिक क्या है, पहले फाइव हो रहा है, पहले आपका यहाँ पे इस वाले में plus five G plus zero plus five plus plus zero हो रहा है, और नेक्स्ट आपका plus zero plus five plus zero plus five plus zero, तो यहाँ पे आपका के आ जाएगा। तो आप देखें आपका एक ही ऑप्शन होगा जो आई के से स्टार्ट है, आप सीधे इसमें दूसरे ऑप्शन में आंसर लगा सकते हैं, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप इसे आगे भी चेक करें, आप देखें एल से जी गए तो यहाँ पे आपका माइनस फाइव किया, ठीक है, माइनस फाइव किया, और जी से आपका जी गए प्लस जीरो या माइनस जीरो भी आप बोल सकते हैं, और जी से बी गए फिर माइनस फाइव किया, और बी से आपका बी गए माइनस जीरो हुआ या प्लस जीरो, फिर बी से नेक्स्ट जो आएगा माइनस फाइव होगा, बी आपका दो होता है तो माइनस फाइव करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, तेईस आएगा, और तेईसवीं पोजीशन में डब्लू। आप इसे आगे भी चेक कर सकते हैं, आगे भी आप देखेंगे एल से टी गया तो आपका टी से टी गया तो माइनस जीरो हुआ या प्लस जीरो हुआ, फिर टी से आपका हो गया माइनस फाइव हुआ, तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हो। और यहाँ पे आई के डब्ल्यू जे आ जाएगा, तो जे से जे प्लस जीरो हो जाएगा। तो ये आपका आंसर है, लॉजिक आपको क्लियर होगा, आसान सा है, सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, यहाँ पे आपको बताना है ये फिगर कहाँ पे आएगा, ठीक है, आकृति को घुमाना नहीं है, तो ये भी आपका आसान सा आप देख सकते हैं कौन से फिगर में आएगा।
तो आप देखें एग्जाम में इन क्वेश्चनों में क्या दिक्कत हो रही थी पता है वहाँ पे, ठीक है। इसमें कुछ ऐसा नहीं है, इसमें कोई टफ नहीं है, लेकिन दिक्कत क्या हो रही थी, इसमें आधा क्वेश्चन जो आ रहा था टॉप में आ रहा था, आधा नीचे आ रहा था। तो आपको पहले देखना है कि कौन सा फिगर आपको मिलाना है, फिर आप एक बार ऊपर देखेंगे फिर नीचे करेंगे, इसमें टाइम लग रहा था। तो आपको वहाँ पर क्या करना चाहिए, इस फिगर को आपको यहाँ पर नोट कर लेना चाहिए कॉपी में, फिर देखना चाहिए फिगर इनको एक साथ। तो यहाँ पर देखें जो ये फिगर बन रहा है ना, ये आपका फोर्थ ऑप्शन में बन रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखें इस टाइप का फिगर है, ये हो गया, ये हो गया और ये इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया किस तरीके से फिगर है, तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे डर्मेटोलॉजिस्ट जो स्किन है, तो स्किन के जो विशेषज्ञ होते हैं वो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे जो आपका नियंटोलॉजिस्ट क्या होता है, जो यानी कि न्यू बॉर्न बेबीज होते हैं जो उनके स्पेशलाइज्ड होते हैं, ठीक है, स्पेशलाइज्ड डॉक्टर आप कह सकते हैं, ठीक है, न्यू बॉर्न बेबीज़ के, उसे आप इन्फेंट्स बोलते हैं। तो इन्फेंट्स के जो स्पेशलिस्ट होते हैं उसे आपका क्या नियंटोलॉजिस्ट बोलते हैं। फोर्थ ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखें यहाँ पर कौन सा है, ठीक है, ये आपका है आपका मिसिंग नंबर का, ये भी अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो यहाँ पे जो लॉजिक है अगर आप देखें, एक लॉजिक मैं आपको बताऊं, अगर आप देखें रो में देखेंगे, ठीक है, सॉरी कॉलम में देखेंगे, अगर आप कॉलम में तीन पाँच तेरह और ये आपका इलेवन इलेवन क्वेश्चन मार्क है यहाँ पे, और ये दो सात अट्ठारह, तो अगर आप इसे ऐड करेंगे ना, तेरह पाँच कितना होता है अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस, ठीक है, ऐड किया और यहाँ पे आपने ऐड किया अट्ठारह दो बीस सात सत्ताईस आ गया। तो आप देखेंगे कि इक्कीस भी आपका तीन से डिवाइड है, सत्ताईस भी तीन से डिवाइड है। अब यहाँ पे आप ऑप्शन रखेंगे तो इलेवन इलेवन बाईस हो जाएगा, ठीक है। बाईस में अगर आप देखेंगे इकतीस जोड़ेंगे तो आपके पास क्या आएगा, दो एक तीन, तीन दो पाँच, फिफ्टी थ्री है, तीन से डिविजिबल नहीं है। और फिर बाईस में आप देखेंगे कितना ऐड करेंगे, ट्वेंटी नाइन ऐड करेंगे, तो ट्वेंटी नाइन ऐड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, नौ दो ग्यारह एक दो दो चार और पाँच, तो इक्यावन आ गया। तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर यहाँ पे आप ट्वेंटी नाइन रखते हैं क्वेश्चन मार्क की जगह तो फिफ्टी वन आ रहा है। तो आप देखेंगे कि इनमें क्या समानता है, ये तीन के तीन जो है तीन से डिविजिबल है, तो इसका आंसर ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। आप यहाँ पे बाईस के तैंतीस रखेंगे तो तब भी आपका जो यहाँ पे सम आएगा वो आपका तीन से डिविजिबल नहीं होगा, आप देख सकते हैं फिफ्टी फाइव आ रहा है। नेक्स्ट आप ट्वेंटी सेवन रख के भी देख सकते हैं, वो भी नहीं आएगा। अब दूसरा यहाँ पे क्या लॉजिक हो सकता है, ठीक है, ये भी आप देख सकते हैं। दूसरा यहाँ पे ये भी हो सकता है, आप ये देखें कि फर्स्ट में आपने देखा तीन और रो में बात करें, फर्स्ट कॉलम में आपने देखा तीन और पाँच को जोड़ा तो आठ आया, और तेरह लाने के लिए इसमें हमने क्या जोड़ा, फाइव जोड़ा, ठीक है, फाइव जोड़ा तेरह आ गया, ठीक है। उसके बाद थर्ड कॉलम में देखते हैं हम दो और सात है, इनको जोड़ा तो आपके पास सात दो नौ आया, तो यहाँ पे हमने क्या जोड़ा, नौ जोड़ा तो आपके पास अट्ठारह है। तो अब आप देख सकते हैं पहले फाइव जोड़ा यानी कि और लास्ट में हमने नाइन जोड़ा तीसरे वाले में, यानी कि यहाँ पे आपका जो ऑड नंबर है वो ऐड हो सकते हैं। तो यहाँ पे पहले फाइव आया तो यहाँ पे सात होना चाहिए ऐड, तो यहाँ पे आप देखेंगे इलेवन में इलेवन जोड़ेंगे तो आपके पास बाईस आ जाएगा, और बाईस में आप सात जोड़ेंगे तो उनतीस आ जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं पहले वाले तरीके से।
ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन सी जी सी एच एस एल में भी पूछा गया था। आप मिसिंग नंबर में देखेंगे वहाँ भी आपको इसी टाइप का, इसी लॉजिक पर क्वेश्चन मिलेगा। ठीक है, लॉजिक आपके रिपीट जरूर होते हैं, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, या कोई आपको तरीका आता है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि यही तरीका हो, या कोई आपको तरीका आता है आप पहले खुद से करें तो उसे भी कमेंट करें, उससे क्या होगा दूसरों को भी पता चलेगा कि इसका ये भी लॉजिक हो सकता है, मुझे भी पता चलेगा। ठीक है, तो आप ज़रूर कमेंट करें अगर या आपको कुछ और लॉजिक आता है। क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने इंग्लिश में भी आपको दे दिया, आप चाहें तो इंग्लिश में भी देख सकते हैं, हिंदी में भी। और सारे क्वेश्चन अगर आपको इंग्लिश में देखने हैं तो आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं गूगल में, उसमें आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, आप वहां से देख सकते हैं जो आपको क्वेश्चन इंग्लिश में चाहिए। वैसे तो इसमें इंग्लिश का कोई मतलब नहीं है क्योंकि आपको नंबर्स और अल्फ़ाबेट दिए गए हैं तो वो आपको आसानी से हो जाएंगे। ठीक है, नंबर्स और अल्फ़ाबेट में क्या इंग्लिश क्या हिंदी। तो यहाँ पर आप देखें, इसे करें, गौतम की वर्तमान आयु पंद्रह साल पहले उसके पिता की आयु के बीस परसेंट के बराबर है, और गौरव जो है गौतम का भाई है, उसकी जो वर्तमान आयु है दस साल पहले उसके पिता की आयु की साठ परसेंट है। यदि गौतम की वर्तमान आयु और गौरव की वर्तमान आयु का योग इकतीस है तो उसके पिता की वर्तमान आयु। तो यहाँ पे आप देख लें, ये आपका गौतम है और ये मान लीजिए ये आपका गौरव है और ये इसके पिता हैं। ठीक है, अभी वर्तमान आयु की बात कर रहे हैं तो वर्तमान आयु, तो यहाँ पे इसको मैं बेसिक से बता रहा हूँ एक्स मान के, नहीं तो आप ऑप्शन से करेंगे तो और भी आसान होगा। आपने मान लिया कि पिता, उसके पिता की जो वर्तमान आयु थी वो एक्स थी, तो पहले केस में कह रहा है पंद्रह साल पहले कितनी हो जाएगी, एक्स माइनस फिफ्टीन हो जाएगी। तो इसने बोला है कि जो गौतम है ना उसकी जो वर्तमान आयु है वो जो उसके पिता पंद्रह साल पहले जो उसके पिता की आयु थी उसका कितना परसेंट है, बीस परसेंट है। तो आप देखेंगे इस ये बीस परसेंट कितना हो जाएगा, एक्स माइनस फिफ्टीन का बीस परसेंट। ठीक है, इसे आप एक बट्टे पाँच भी लिख सकते हैं या बीस परसेंट आपको ऐसे लिख ले बीस बट्टे सौ। तो ये अभी वर्तमान आयु है, ये पहली कंडीशन जो दी गई है उसके अकॉर्डिंग है। दूसरी कंडीशन में बोला गया है गौरव का जो आयु है, वर्तमान आयु गौरव की, वो उसके पिता की दस साल पहले जो आयु थी उसका कितना है, साठ परसेंट है। तो यानी कि दस साल पहले एक्स माइनस दस होगी तो इसका साठ परसेंट कितना हो जाएगा, एक्स माइनस दस इंटू सिक्सटी अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, तो अब इन दोनों का सम दिया गया है, गौतम की वर्तमान आयु और गौरव की वर्तमान आयु का सम कितना है, थर्टी वन है। तो आपको दोनों आयु पता चल गई, इसका सम आप देखेंगे थर्टी वन है, तो इसका आप सम थर्टी वन कर लीजिए यहाँ पे। ठीक है, थर्टी वन कर लीजिए, यहीं पे मैं लिख दे रहा हूँ, समझ में आ रहा हो। तो ये सम जो दिया गया ना, इनकी वर्तमान आयु का थर्टी वन दिया गया, तो इसे सॉल्व करेंगे ये बीस पंचे सौ हो जाएगा और ये आपका तीन होगा, ये आपका पाँच। तो इसे सॉल्व करेंगे आपका x minus fifteen plus three x plus thirty हो जाएगा और पाँच यहाँ जाएगा, पाँच एकम पाँच, इकतीस से गुणा होगा तो पाँच तिया पंद्रह, एक सौ पचपन हो जाएगा। ये आपका four x equal to forty five और यहाँ आपका टू हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पचास। तो वर्तमान आयु क्या आ गई, पचास आ गई। तो आपका आंसर थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, पिता की वर्तमान आयु पचास है। अगर आप ऑप्शन से देखते ना, ऑप्शन आप यहाँ पे पचास रखते उसकी वर्तमान आयु दस साल पहले चालीस होती और आपका पंद्रह साल पहले पैंतीस होती। तो अब यहाँ पे आप देखते जो गौतम गौतम की वर्तमान आयु है वो इसका बीस परसेंट है, तो पैंतीस का बीस परसेंट आपका सेवन आ जाता और चालीस का आपका कितना परसेंट है, सिक्सटी परसेंट। तो सिक्सटी परसेंट आपका चौबीस आता, आप देखते हैं सात और चौबीस का जो सम है ना वो थर्टी वन है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते थे इसे, तो इसका आंसर आपका फिफ्टी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
ठीक है, ये तो आसान क्वेश्चन है, ये तो अंग्रेजी शब्दकोश में आता है, उस तरीके से आपको लिखना है। तो सबसे पहले आप देखेंगे इसमें से कौन सा आएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ई सी ओ है तो ई सी वाला पहले आएगा, ओ है तो ई सी से पहले एल आएगा। ठीक है, तो आपका फा-, फाइव जो होगा वो सबसे पहले आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका फाइव होगा वो सबसे पहले आएगा, तो फाइव पहले आ गया। उसके बाद ये देखें ई सी से कौन सा शुरू हो रहा है, फर्स्ट, तो फाइव के बाद आपका कौन सा आएगा, फाइव के बाद आपका वन आ जाएगा, और वन के बाद आप देखेंगे वन के बाद आपका थ्री आएगा ई एल। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है, तो आप ऑप्शन देख लो, फाइव वन थ्री से एक ही ऑप्शन है, तो सेकंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा फाइव वन थ्री टू फोर। ठीक है, आसान सा है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है दिए गए दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या। तो इसके लिए भी मैंने आपको ट्रिक्स बताई है कि यहाँ पे आपको ट्रिक्स ज़रूर मालूम होनी चाहिए। ठीक है, उस ट्रिक्स से आप आसानी से इन क्वेश्चन को कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको जो मैं ट्रिक्स बता रहा हूँ, ठीक है, जो मैंने बताई भी है पहले, उसमें आप देखें आपका इस टाइप का अगर आपको फिगर दिखता है ना, ये और ये और यहाँ देखें तो इस टाइप का आपको फिगर दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको इसका फिगर दिख रहा है, अगर ये फिगर होता है ना तो इसमें आपके कितने ट्रायंगल होते हैं, सोलह। तो सोलह आपके यहाँ बन गए। अब देखें एक लाइन आपकी ये आई है, इससे आपके कितने ट्रायंगल बनेंगे। तो आपने ये यहाँ से लाइन डाली तो आपका एक ये बना, एक ये बना, इस लाइन की वजह से। ठीक है, उसके बाद दूसरी डाली तो यहाँ पे एक ये बना, एक ये बना, ठीक है, दो बन गए। और दो ट्रायंगल कौन से बने, आप देखेंगे कि एक ट्रायंगल आपका ये बनेगा और एक आपका ये बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल कितने ट्रायंगल बने, छः बने। ठीक है, कौन से, एक आपका इस लाइन की वजह से आने से एक ये बना और एक आपका ये बना। समझ में आ गया। तो सोलह तो पहले वाले बने थे, ट्रिक आपको पता होनी चाहिए, छः यहाँ बन गए। तो सेम फिगर आप देखें, एक लाइन यहाँ भी आई हुई है, तो ये यहाँ भी कितने बनेंगे, छः बनेंगे। तो आप देखेंगे एक ये, एक ये, एक ये, और आपके जो दो बनेंगे इस तरीके से बनेंगे। मैंने यहाँ पे फिगर में दिखा भी दिया, दो ये बनेंगे, तो यहाँ भी छः बनेंगे, तो छः यहाँ बनेंगे। तो और कहीं बन रहे हैं आप देखेंगे, और कहीं भी नहीं बन रहे। जो आपका ये बाहर का फिगर है यहाँ कोई भी ट्रायंगल नहीं बन रहा है। तो आप देखेंगे सोलह छः कितना होता है आपका, सोलह छः बाईस, और बाईस और छः आपका कितना हो जाता है अट्ठाईस। तो आपके टोटल जो ट्रायंगल बनेंगे ना यहाँ पे सोलह छः बाईस छः अट्ठाईस बनेंगे, और जो आपका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। ठीक है, अट्ठाईस ट्रायंगल बन रहे हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो ये लास्ट क्वेश्चन था। तो यहीं पर ये शिफ्ट खत्म होती है। तो आप प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें, शेयर करें, जितना ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, रिस्पॉन्स देंगे, तो मुझे भी आगे और भी शिफ्ट के मैं वीडियो बनाऊंगा। ठीक है, और दूसरी बात, अगर आप पेपर भेजेंगे तो तभी मैं शिफ्ट वाइज आपको सॉल्व करा पाऊँगा, नहीं तो मैं आपको टॉपिक वाइज भी करा दूंगा, मुझे कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो आप अगर शिफ्ट भेजते हैं तो मैं शिफ्ट वाइज कराऊंगा, नहीं तो मैं आपको टॉपिक वाइज करा दूंगा। ठीक है, नेट से मैं पेपर डाउनलोड मैं भी कर सकता हूँ, मैं ये बता दूँ आपको, कई लोग ऐसा कहेंगे, लेकिन नेट से अगर डाउनलोड करता हूँ तो आपको पता है कि उसमें भर भर के वाटर मार्क होता है और उसको हटाना होता है, फिर उसमें प्रॉब्लम आती है, उसमें मेहनत बहुत लगती है। तो इसलिए आप अपने शिफ्ट का पेपर भेजें ताकि मैं आपको शिफ्ट वाइज कराऊँ, नहीं तो मैं आपको टॉपिक वाइज भी करा दूँगा। Thank you.